बंसूर में आशा उच्छा की हर्ताल जारी है जिले भर से आशा उच्छा इकत्र हुए और सरकार की खिलाब नारेबाजी की कविता सोलंकी आशा उच्छा की सयोगी प्रदेश अध्यक्ष ने बताये कि हम यहाँ पिछले बंद्रावर्च से अनिशित कालिन हर्ताल पर बेटे हैं पूरे प्रदेश भर में सरकार प्रशाशनिक अधिकारी नहीं हमारे भाग की कोई अधिकारी आज तैक हमारी सुद्द लेने नहीं आए हैं इसलिए आशाउं में आकरोश है परिशान है रोज हमारे पास मैसेज आ रहे हैं कि आशाउं को सर्वे करके देना है जबकि उनको पता है हम लोगों ने नोटिस दिया है 27 दिनों से हम 15 ह्टाल पर है फिर भी सरकार ध्यान नहीं दे रही है लादली वेना योजना सरकार ना लागू कर दी है पर आशा उशा को नजर अंदाज किया जा रहा है आशाकारी करता को केवल कारी करता की रूप में देखा जा रहा है नहीं कर्मचारी का दर्जा दिया जा रहा है नहीं निश्चित वेतन मान दिया जा रहा है 24 से जुन 24 को हमारी राश्ची स्वास्त मिशन के डारेक्टर भारदुआज मेडम ने हमारी हर्टाल को खत्म गया था जो आशाकारी करता है हम कारी कर रही हैं इसलिए इनको 10,000 प्रतिमा मिलना चाहिए और परिवेक्षिक बहनों को 15,000 महिना दिये जाएंगे हम यहाँ पिछले 15 मार्च 2023 से लगातार अनिचित कलिन हर्टाल पे बैठे हैं आज हमारी हर्टाल का 27 दिन है पूरे मध्य प्रदेस में और सरकार और सरकार के प्रसासन के अधिकारी और नहीं हमारे विभाग के कोई अधिकारी आशाकारे करताओं की कोई सूद लेने के लिए आए हैं कि आशा बेने इतने दुनों से हर्टाल कर रही है इसलिए आशाओं में अक्रोश है परेशान है और सोसन का सुकार होते होते आशा आज खुद सोच रही है कि हम किस विभाग के लिए काम कर रहे हैं जो हमारी सरकार और हमारी और नहीं ध्यान दे रहे हैं यहां तक तो लाड़ली बहन योजना लागू कर दी गई है, जो कि सरकार अगर वाकई महिलाओं की हिते सी होती, तो जो हमारी टंकी गेज की टंकी है, एक हजार सतर ये एक हजार पचास की आरी, उसके ही एक हजार उपे कम कर दीए जाते, तो हर बहनों को सीधी सीधी सुमिधा मिल जात के, छोटे-छोटे बच्चों को रोता भी लगता घर पे छोड़के, फिर जाती के वाइसी करवाने, और दक्का मुकी ओरी फ्री में, अपने आपको मामा कहने वाले मामा, हमारे परंतुम बहनों को कोई मामा नी है, और इन बहनों का कोई भाई नी है, यहां तो हम मांग कर रहे हैं कि आशा कारेकरता जो इतनी निश्चित करमचारी के रूप में काम कर रही है, जिसको की एक सिप कारेकरता की रूप में देखा जा रहा है, उनको सिप कारेकरता कहा जा रहा है, इसकीम वरकर के तहर ना तो उनको निश्चित करमचारी का दर्जा दिया जा रहा है, नहीं उनको निशित वेतन मान दिया जा रहा है हमारी जब 2021 में आनिशित कलिन हर्टाल के दोरान 24 जून 2021 को हमारे राष्टिय स्वास्त मिसन के डारेक्टर भारदवाज मैडम ने हमारी हर्टाल को खतम किया था कि आप ये अपनी हर्टाल खतम करें जो आशा कारे करता इत्ता एहम काम कर रही है उसकी जायज मांगों को लेकर उसको 10,000 रुपे मिलने चाहिए और परियव एकशक बेनों को 15,000 रुपे दिये जाएंगे हम ऐसा प्रस्ताव बना कर सरकार के आगे प्रस्तूत करेंगे और आपकी मांगे पूरी की जाएगी जी, मैं कवीता सुलेंगी आशा उशा असा सयोगी एक्टा यूनियन सीटू की प्रदेश अद्यक्षि तो हम वो आज तक हमें मांग कर रहे हैं कि जब आपके डिरेक्टर महोदे हैं प्रस्तूत के अधिकारियों ने मांग करी है उसी मांग को पूरा कर दे और हमें 10,000 रुपे दिये जाए जब तक कि हमें सांस की करमचारी का दर्जा नहीं दिये जाता हमारी मांग है कि हमें सांस की करमचारी का दर्जा दिया जाए हम यही मांग करना चाहते हैं करते हैं मामा जी से हमें इतना वेतन तो दे हम अपना बच्चों को भाब भरन पोश्चन कर सके अपना घर हएमा जना सके अगर मंसोर से बीडी विरागी कि ये रिपोर्ट कि अनुग कुछ